मैं शुर्ब गुजार हूँ मिर्जा शफीक साब का कि पांच-छे साल से आप लखनों में तकरीर कर रहे थे इस बार मेरी बाजी आलेता बाजी ने मैंने भी शवाब साब ने इनको रिक्वेस्ट करी कि आप आपके जंतर मंतर क्योंकि यही जगा होती थी बस जगा थोड़ी चेंड जो यह पहले उदर यहीं यासूब अबास मेरे साथ रहते थे अब उनको हमने कहा कि आप अलग करें आइस्ता इस्ता भी बतला है नोंने कि आज सुबे साथ साड़े साथ वजे मेरे पास अमरीका से फून आया महां मौसिन साहब हैं जो पूरे वाइट होस में इंशालला जो अड़ा बना रखा है आतकवाद का सुदी ने वो आज नंगा हो गया लोगों को मालूम हो गया कि कहां से पैसा चला है वो रोजे इमाम हुसेन का हो हजरत अली का हो इराक के जितने रोजे हैं सीरिया में जनाब जैनब का जनाब सकीना का जिस तरीके से ये डेक्ट करके आतकवाद को भेज रहा है उस चीज़ को वो काम कर रहा है हम और आप सब उसको नंगा कर रहे हैं आज तीन डिमोंस्टेशन तीन मेमरेंडम हैं जो देंगे और मैं शुकर गुजारतुनित द्वामुसा साब बैटे हैं बुशन हैं वली मेंदी माजेद ये अ अगर नियत सही है और यकीन है तो इवाम में जमाना देख रहे हैं भी भी जहरास कर देंगी कसीम हैदर साब से क्योंकि मेडिया में में साथ जगे दो अपने ख्यालाद दो चार मिनट रखेंगे क्योंकि हमें साड़े बारा एक बज़े का टैन दिया गया है मार्च करने का लिएजा सब की तक्रीरें थोड़ी थोड़ी देर इनके बाद हमारे आलेता बेहन भी बोलेंगी साकिरा हमें यहां पालिय मिन्त लग जाना है वहां हमने मेमरन्नम पुलिस को देना है बिसमुल्ला रख्मान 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 अलेकूं लैस पे तश्रीफ उल्मा इतराम और हाजरी हैं मैं कोई तक्रीर करने आपके सामने बिल्कुल हाजर नहीं हूँ बहुत सारी लोग माशालला लेखें यहां पर जो आपको वाकियात बनाई हैं लेकिन मेरी छमन भाई से पिछे तीन-चार साल से यह सिल्सला जिसमें आज हम यह आतजात के तरी पर बैठे हैं चल रहा है कहीं न कहीं कोई न कोई हमारे निजाम में महसूस कर रहा हूं कि उसके मैनेजमेंट में कोई न कोई कमी महसूस हो रही है मुझे लेकिन इस साल हमने वो भी इंशालला तै कर लिया है कि आएंदा आने वाले पास साल में इस एजिडेशन को इतना बढ़ाएंगे इतना बढ़ाएंगे कि इंशाललہ इसी पांस साल का जो आखरी साल होगा वो साओधी हुकूमत मजबूर हो जाएगी जन्नत अलबकी में तामीर करने के लिए तो ये डिस्कलोज नहीं कर रहा हूँ मैं आपको सिर्फ आपको इतला कर रहा हूँ के मुझ से निकलेवी बात पराई होती है और ये तो नजदी हैं नजदी जो हकूमत कर रहे हैं इनके लिए तो रसूल ने दौा भी नहीं की इनोंने दर्खास की कि दौा कर दीजे बगर नहीं की रसूल नहीं मना कर दिया और इसका वज़ा बताई कि क्यों नहीं कर रहा हूं दौा तीन दफ़ा नजदीयों नहीं कहा कि दौा कर दीजे हमारे लिए का के नहीं मैं शाम के लिए दौा करता हूँ मैं यमन के लिए दौा करता हूँ लेकि तुमारे लिए दौाने करूँगा क्यों नहीं दौा करूँगा इसलिए दुआने करूँगा कि एक वक्त वाएगा कि तुम में से नौजवान निकलेंगे और ऐसे निकलेंगे जिनका होलिया भी बताया उस हदीस में हदीस मौजूद है मुसलिम के अंदर पहले सुनत भाई हमारे उसको देख सकते है उसमें हदीस मौजूद है और उसे हदीस में ये लिखा है कि उनका होलिया बताया कि लंबी डाड़ी होंगे तेमत पहने होंगे बंदूख लगाए होंगे और नाहक मुसल्मानों का बेगुनाहों का खून बहाएंगे ये रसूल ने 14 सौ साल पहले फरमाया तो ये क्या है जब रसूल ने फरमा दिया कि उनका तो पेशा यही है ये तो बदू है आज भी बदू है जल्लतलबकी तो इनके लिए कुछ है ही नहीं ये रगज़े रसूल के लिए लगए लिये लगए है बिल्कुल साधिस चल नहीं है इसके पीछे आखरी बात कहके खतम कर रहा हूँ बस इसके पीछे यह केले नहीं है आप जहन में रखें इसके पीछे दो ताकते और हैं नाम नहीं ले रहा हूँ मैं लेकिन दो बड़ी ताकते और हैं जो इसके पीछे काम कर रही है, जब तक आप उनको भी नपक्डेंगे, फाली सAOORA को दबाने से नहीं होने वाला, कि जिसका बाप जिंगा हो, वो बेटे को दबाने से कोई फायदा नहीं, पहले उसके बाप को दबाईए, उसके बात बेटे को दबाईए, तो इंशालला रि झाल झाल